नया आईबियन सेटन होसला है एरपोर्ट से ही वापस लोटा आए नाराजगी है जिस तरह से हम शिवसेना के तमाम नेताओं से आज बात कर रहे हैं उनका ये कहना है कि बीजेपी ने अपमान किया है और अब देखना होगा कि आगे की स्ट्रेटिजी क्या रहती है शिवसेना की तुरेश प्रभू हलाकि शिवसेना के सांसद हैं महराश्ट के राजापुर से वो सांसद हैं वो मंत्री मंदल में शामिल हुएं वो क्या बीजेपी ने अपने कोटे से उन्हें मंत्री बनाया है इस पर अब देखना होगा लेकिन शिवसेना नाराज है विबख्ष में बैठने की बात भी शिवसेना कर चुकी है अब देखते हैं उदफ ठाकरे क्या बोलते हैं क्या स्टेटिजिया आगे शिवसेना की रहने वाली है ये अब उमीद की जा सकती है कि उस पर उदफ ठाकरे अब जरूर कुछ बोलें अब देखना है ये है कि उदफ ठाकरे इस सब पर क्या कहते हैं विपक्ष में हम बैठेंगे महराश्ट में ऐसा भी संकेत मिल रहे थे शिवसेना की तरफ से अब देखना होगा कि क्या प्लान ओफ एक्षन जो है स्ट्रेटेजी जो है रणनीती जो है वो रहती है शिवसेना की ये अब देखने माली बात होगी इससे पहले चार बजे मुंबई में शिवसेना की बैठकोई शिवसेना भवन में अब उसके बाद बयान देने वाले हैं उधव ठाके महराश में जैसा कि आपको मालू है इस बार अकेले चुनाव लड़ी थी शिवसेना और बीजेपी लेकिन अनंत गीते जो अभी भी मंत्री हैं उसको देखकर देखा जा रहा था कि शायद ये रिश्टा जो है आगे भी खायम रहेगा लेकिन अब क्या स्ट्रेटेजी है क्या रणनीती है शिवसेना की उसका खुलासा उधव ठाके कर सकते हैं नाराज़गी जरूर है अनिल देसाई जो कि आज दिल्ली पहुंचे थे शपत ग्रहंट समारों में उन्हें भी हिस्सा लेना था लेकिन वो वापस फॉरन लौटे और वापस लौटेंबर उनका मुम्मे में स्वागत भी हुआ शिवसेना बीजेपी अलग अलग राहें चुनेंगे इस पर एलान कर सकते हैं उदव ठाकरे कमाम देश की निगाहें जो हैं वो इस वक्त उदव ठाकरे पर लगी हुई है कि आगे की रणनीती क्या रहने वाली है शिवसेना की आज 21 मंत्रियों को शपत दिलाए गई शिवसेना की तरफ से तुरेश प्रभू जो हैं शिवसेना के सांसद हैं उन्होंने शपत जरूरी कैविनिट मंत्री वो बने हैं क्या इस बात की नाराजगी है शिवसेना में या अनिल देसाई को M.O.S. मिलना था उसको लेकर नाराजगी है क्योंकि अनिल देसाई वापस लोटे मुंबई दिल्ली से अलाकि हम कुछ नेताओं से बात कर रहे थे आज शिवसेना की उनका कहना था क्या अपमान हुआ उनका वादा खिलाफी उनके साथ हुई है या नाराजगी जरूर है शिवसेना में अब उसको लेकर क्या खुलासा करते हैं उदफ ठाकरे ये अब से कुछ ही पलों में क्लियर हो जाएगा जब मुकातिब होंगे मीडिया से उदफ ठाकरे चार बजे आज बैटकविती शिवसेना की उसके बाद अब ये प्रेस कांफरेंस है माराथी में बोलेंगे या हिंदी में बोलेंगे ये देखना होगा तो इस वक्त आप देख सकते हैं शिवसेना प्रमुक उदफ ठाकरे प्रेस से मुखातिब है अब उनके बोलने का इंतजार है देखना होगा क्या एलान करते हैं वो गटबंदन पर क्या बोलते हैं वो ये देखना होगा इससे पहले मंतन हुआ बैठक हुई चार बजे बैठक थी शिवसेना की सेना भवन में उसमें जरूर कुछ निरने लिए होंगे जिनको जिनका खुलासा उदफ ठाके कर सकते हैं नाराजगी जरूर है शिवसेना में जिस तरह से अनिल देसाई शफद ग्रेंट समारो का हिस्सा बनने के लिए पहुंचे थे दिल्ली लेकिन दिल्ली से फॉरण वापस लोटे इस पीच उनकी अमित शा से बात हुई जैसा कि हम एक नेता से बात कर रहे थे शिवसेना के उनका ये कहना था कि केविनेट बर्ट की बात थी लेकिन उनको मोईस मिला निशाथ शमसी हमारे सायोगी इस वक्त हमारे साथ निशाथ चार वजे बैठक थी अब कुछ से विपक्ष में बैठने को तैयार है उन्होंने बिदाबसा अपने लीडर ऑफ अपोजिशन है इकनात शिंदे का नाम भी सरसमत्य से सुन गिया है और इस बात की उम्मीद थी पहले से चुकि जिस तरह से कल से तस्वीरे बदने लगी थी और जिस तरह से लगातार शिवस नहीं यह तैयारी कर ली थी कि अब वो किसी हाला अपने यह पिल्सा समझाता करने के मूर में नहीं है अला कि इनकी दी में जो बाती चुछी उई उसके बाद इस बात की उम्मीद थी कि शायर कुछ चीज़े ठीक हो जबती है लेकि जिस ता से अनिल दिसाई का नाम नई का कैबिनेट में टैट हो किया गया लेकि मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट जो उनको दिया था इसको लेकर भी शिफसेना में काफी जादा नाराजगी सुरेश प्रभू को कैबिनेट का दर्जा दिया गया उसको लेकर है या आनिल दिसाई को कैबिनेट का बोलकर M.O.S. दिया गया उसको लेकर नाराज दे। पुल्या पासुन, महाराक्ष्राच्या विधान सबीच अधिवेशन शुर्वोथे, ऐचा मरे आंदरांचा शपत्वी निया आतेक्सिंची निवाड, सरकार्चा विश्वाज दर्शक्थराओ, या शक्रण भुष्टे होती। अधिवेशन शुर्वोथे, और आपना सर्वाणा कल्पन आने, कि या उद्याचा अधिवेशन शा पार्शु भुम्य वर्ती। शिवसेना भोव मदे आत्ता शिवसेने चा सर्वा नेत्यान सोबत नवयाने नियुदूना लेला क्रिशस कांदरांची वाइटक जाली अंदर आना मारवरिशन केले गेला अन्या विदी मंडड़ा मदे विदान सब्यकले शिवसेने चे गटन येते मुणून सर्वा नुमते एकनाच शिंदे यांची दिवर्ट खरिने तालेले आये शिवसेने चांदार मला पूर्ण विश्वासा है महारशतले जन्ते ने जायका विश्वासाने आपेक्षेन आणि आशेने याना नियुदून दिलेला है समुर्पोन होते काई होते कशी लड़ाई धाली सगड़ा नमाईचे तर त्या सर्व मतदारांची आशे आपेक्षे आणि विश्वास है सार्थ ठरोतिन आणि सत्ता आसोवान असो आमी महारशला म्याये मिलून देवू या जिल्देने आणि विश्वासाने काम करते तर बाकी सग्ड़ा मोड़ी आप्ले डोला नेशता घड़ता है इतर पास्तावी प्रें पेक्ष्या आपले मनाज जर्काई नहींके प्रेश्टनास देतर विचारमी तले उत्तर रहेचा प्रेतत नकलगा विरोजी पक्सक्राथ बश्ना का कैंच्य उत्तर माज़ा विदा पेक्षा या देशा मरे आणि खास तुरुन महाराष्ण मरे हिंदुना संपोनाची भाषा करनारी ताकवाज भी वाडान लगले लिये तेची शक्ति आवडेला अपलेला यानि ओर्मुकित दिसलिये ही शक्ति डेश विगा तक शक्ति वाड़त अस्ताना हिंदुतो वादी शक्ति तेचा मरे विवाजन होने ही आख्षुरा शिवसरी चे घुमी काये परन्तु शरत पवारानी आधित भार्ते जन्ता पक्षेला पाठिमबा जायर के लिए या देशा मरे भगवा आतंक्वादा शब्द मला ओक्ते शरत पवार ऐन पाइलाणी जन्माला अगर्त इश्रत जाहला सुरा निरपराट थरोनारे शरत पवार आणी तैंची राश्रवारी पार्टिया है तीचा धरी जानर शुरा राश्रवारी चे आमदार आणी सरगे कार्य करते हो ते या रास्त्रवादी चा पाठिम बाद जर्का भाजयोपा प्रत्यक्षे क्यों प्रत्यक्षे घेना रसेल आणि भगवा आतंक वाद हादो काई शब्दा है तो बोल्णा रेंची साथ ते घेना रसेल तर मला आपके तैंचे सुबत दाना आमाला प्रतिन जे आमाला उगड़ प्रत्यक्षे घेना लता मला आणिस धुतर दील पाइजे थिजरका फ्रत्यक्षे क्यों प्रत्यक्षय स्विह उंड्षे घेना रसेल तर सिवसे ना विरोजी पक्ष्याड भखेल प्रतार ना कराई शी नाई ये शोटी हिंदुना संकुर्णेशी भाश्या करेना दी शक्ति वाड़त अस्ताना जर्का हिंदुतवादी शक्ति मारे फूट पाढ़ने से काम करना रहेंचे सोबत भारते जनता पक्षे जाना रसेल तरतेया राज्यात अंडेशा से दूर देवट हैं जैसे मैंने कहां कि यह जो देश विर्वा तक शक्ति है वह अपने दर नजब के सामने बढ़ती दिखाई दे रही है और उसका अगर मुकाबला करना हो तो जितनी सारी हिंदुतवादी ताक्त है वह इकट्टा हो रहेनी चाहिए लेकिन अगर लेकिन अगर पीजेपी जाना चाहती है तो हमारा रस्ता अलग होगा जाम हिंदुतवा की साथ नहीं छोड़ेंगे अगर कि अकरी तीका अगर नहीं आपने अगर नहीं आप शिवह सेने चाहिए अणी महारश्राचा अफवान तुरून जर का मला सत्यस हा गी वाहिचा असल तरब से घेनाद नहीं सब्सक्राइब के होना ना ही अभी विरोधी पक्षाट बसू पर वाट्टिल दी लाचरी कुरून के सब्सक्राइब जैसे मैंने कहा देखो जैसे मैंने कहा कि हम भी महारश्रा में स्टेबल गवर्मेंट स्टीर सरकार अमल काई जय हैं हम चाहते हैं लाचरी कि फान करेंगे करेंगे आज तो हमने हमारा गटनेता जो है डिकलर किया है दो दिन अभी बाकी है कल तो सारे विधायक है नए जो चुने गए विधायक है वो अपनी शपत द्रेंड करेंगे पर सो की दिन शाहित अभ्यक्षा जी का चुनाओं होगा और उसके बाद पता चलेगा लेकिन मैं यहीं कहता हूँ अगर हमें मन्जूर नहीं हो गया इसी कुछ बात होगी तो हम विपक्षे में बैठेंगे और हम जन्ता के साथ है जग्रा गोश्टी में वेड़े उर्थी करेंग नियमका कारण है ना जद वेड़े दिशाहे कयानई संगितलो ठावाग केंड्रा मsweise्न तुम्यामाद सुबद हम आता हैं राज्या मरी नात्र कसा आसे नहीतर आसते हस्टीयास पदा आसतो पर डी की मगी जहपत्वीytt वे तो यह वे वह स्तित जाल अस्तर शेपद गेट लिए चीट रहं थानि एक लाणी विसराननी मीछ खंबोलो ल्याट शांको तुम्हाला विमान तॉद्हान एक आल शांघित लह उता चाने आशका कारण था तुम संहां पूराब तुम जी जर्चा सुरू आएगा अमझे सॉभान गान्योप लुद्वागा ना कि यहां जर्चा आई गोश्टिया कि काल शर्त पाँ परनी प्रेस पांफरेंश घेतली ताय निमीत आओ नम आईट ने पन्ड़ शरत पाँ जी सांगितला कि शीवसेन आ अंची मिरनेया पर आंता पोदवत निये, शिवसेशी बुभी का इभाजयप और राष्ट्रवधी चा पुमिगा धरना रहे, अजी बात ने, शिवसेशनी का इंच मने शनमाना ले विलोधी पत्षात बसाओ जे मी काई करतो है जिवसेशनी चा राज्या चानी देशयाय से हिता तत करतो है, उठेही लाचाली पत्षकुरोर मी सकते जानात नाहीं आता इंचा जानध्ना अंतिम नियाै मज्या आस बीकत यहां सबसक्रें केला है तुन्चे ही नेते शरत्पवार ने जों जुशा पुण भी बेटले ले आये तानी कशाप पद्धतीने बाजी कोण नी करता है जबागुआ यह भी शिप्रूद यह भी पहते शरत्पवार जे ले काल बोले कि नेते बेटले पन कोंटा ही प्रस्तान आए मंजे क्या वार्द सब्सक्राइब करता है जरूर सारे बात हो करता है सारे सवालों का जवाब मेरे पास है पहले जो सवाल आपने किया पहला जो सवाल किया उसका उत्तर यह है कि आज भी मुझे वो दिन याद है जब अटल जी की सरकार पहली बार आए थी तेरा दिन की वो सरकार थी और अटल जी का फोन आया था बाला साब को कि बाला साब नाम दिया था दुर्भाग एकी बात है आज वो बीजेपी में शामिल हुए है खास करकर वो तेरा दिन की सरकार तेरा दिन के बाद तो गिर गई और वो गिराने वाले ते शरत पवार और आज शरत पवार की साथ माजबा को चाहिए और इसलिए जैसे सवाल आप मुझे पूछ रहे हैं वैसा ही सवाल आप बीजेपी को भी पूछी हैं मुझे कोई जल्जी नहीं है और ना ही कोई जरूरत है ना ही मेरी मजबूरी है मैं तो आकिला चरो रहे आज तो चलता आया हूं अंगे भी जा सकता हूं सिर्फ ये हर एक की निती कैसी है वो साफ दिखाई दे रही है अगर भारते जन्ता पार्टी जिनों ने जिस जरूरत पार्टी ने अटल जी की सरकार उस वक्त गिराई थी वो गौमांगों ने विर उन्ताम जो आख काई ठीश है और कि तुमाला कगड़े लुक कैना थे शिर्मक्राइक फ्रिट जरा थांबा तुमाला घाई रहे नाहीं है जरे टारह तक प्रेश जरह नहीं है तक रमटार अब चैर्वाजारे मंत्रीय भैद भाना अनुद भाक नहीं है तुमाला केश़ा आटा साहील, या दर्ज़ शोर सा प्रस्ट, आःगेटेचा संदेश तूरा काये तू लाघर हाला काय? अने गावन के टिव्यों में ढूटे में तुमाले मकिति वाद पास न में गेटेचा संदेश सूरा लाघर सुमाला प्यड़े प्रश्ण आए गेता संदेश करे लोगे गीता करेशी नहीं करें तुमार्ण जी आपी निर्णे गेटेल आहे याचा आर्था स्पष्टा है कि आमी सत्यला लाचार नाही केवल आणी केवल आणी केवल एका गोश्टी साथी थोड़ा जो कामी तुमाला सयम नापोतो ऐसा वाट्ट तो यहदा साथी का है कि महाराश्ट्रम अदे हिंदूना संपून टाकनारी शक्ती या निवर्णुकी मरे तैनी डोकवर काड़लेला ह आणी चा बंदोबस्ता तरणेची आज दरज है केवल तैचे साथी हिंदूतो वादी शक्तिन चे विबाजन हो नहीं यह आँची आज सुदा एक अफेक्षा है दूर्देवानी जरकते विबाजन खाला तरी शिवसेना हिंदूतो वादी शोड़नार नहीं हिंदून ची पर अंशुबत जानार असे तर आमी विरोधी पक्षाद भसू आणी मनुर्ण उर्चा हा काल जो आए तो सरकार मारे बश्टार की नाहीं यहँडा पूर्ट यहाँ प्रश्चा उत्तर मारे इतना ही पक्ष दोन पक्ष हे हिंदून चा बाजुनी जानार कि हिंदूतो विर जानार त्याचा उत्तर माविनार फ्रश्चा है अणी जसमी उत्तर दिले तस भार्तिया जनता पक्षा करने सुधा यहाँ उत्तर माला अपेक्षित आए वाजा पक्षाद निर्णे गयाला मी बोखणा है तो निर्णे मी आता ही गेऊ शक्तो आणी उड़्या इऊ शक्तो अधा अधिन अधिन नायोध आमीद बंदील नई विश्वास दरचे थराओ घ्राओ क्याव एदा आँ, नहीं उत्तर दो नहीं उत्तर दो नहीं तो अधा ऐसेतर आट नशीन है शेसे पीज़ा नेख सर्फ कर दाएंगे अनुंट सेना विरुदी पुटी गीग का बिद है तो आप नहीं चाहिए विजबी के साथ तो निए ने खुछ से क्यों जाओ मैं बिन बुलाए मेहमान जैसे एंसीपी बन रहे वैसे मैं नहीं बनूंगा कोई मांना मांना मैं तेरा मेहमान यह मेरी निटी नहीं हो सकती कोई में अरे मैंने अभी कहा है एक तो की बात है इंदो तो की बात है मैंने उत्तर दिया है कि बात है कर लेना अध्यक्षे से ना उसरा इस सर्वा मानने असे तो चंग लाए पंट जरा एक एक में जरा थांवान तुमाला सब्सक्राइब की उड़ी गई का देले माला ने गई तुमाला का देले आज आमी आमचा घटने तर निवड लेला है ताचा अने तर उद्या आजिवेशन शुरूई एक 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 गोस्टी टपेन येतिक आज़्यक्षे पराचा नाव कोना से थे ताचा उत्यामी पार्टीमा देनार गिने आवलू कुन गई और अए कि अधिवाजंग के आज़िए बांग आज़िए तो संद्यामी कि आज़िए औल अगढ़न गौर्ण मेशे कि से तक एक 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 और जाएंगि आज्ग करेंगग स्था पिया जांए आपव् नहीं थी मैंने जैसे कहा कि पहले मेरी शर्ट थी कि महारश्र का चित्र कैसे होगा यह जब तक question नहीं होता है तब तक आज मैंने उनको कहा था कि मेरा सांसत्त आपके मंत्री मंदल में शामिल कि अधारी होगा और इसलिए अनिलगेसाई जी वहां पहुंचे थे और वहां से वापस दो कि अधार मुद करें प्राइब प्रश्ट तो आए हां महत्वत्वत्वाच आए जर का आपन से मानल तर जे मी बोलतो है जिए भाजप ना मानने आएका वोड़न काई प्रेश्ट चुटतर दर शितुम्हें भार्ते जन्ता पक्षालए विचार लोगता है पंडि पुना एक रसंतो शिवसेना ही स माहारष्ट्व चेटर अस्पष्ट ता ना किमो ना अस्पष्ट ठेवुन फद्रीपधि ली न जाते है और से शिवसेना सॉभिस बिमाना ने महारष्ट्रा चाम किया नीता उर्प्राइव है जुनिया आट्पन कोरूंदेड माज़ तर्टव या है जुनिया आई युति जी जाले होती है युति सत्यराजकर्ण साके नहीं हिंदुत्व साके होती है तो ने वाले ले लिया है और कल तक मतलब आने वाले दो तिन दिन में ठीक से उतर नहीं मिला तो हम विपक्ष में पईठेंगे करें लोगे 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 लाइन दो तो चुछ रास्ता कुछ रास्ता निकला नहीं है अगर निकला होता तो आज हम सब्ता में होते हैं तो चुछ प्रमुक उदव ठाकरे प्रेस कांफरेंस करते वे उन्होंने साफ साफ कुछ नहीं का उन्होंने का कि हम महराश्ट में स्टेवल गॉर्मन्न चाहते हैं उन्होंने का कि हलागी दो दिन आगे के लिए बात उन्होंने टाल दी साथी-साथ उन्होंने का कि हम जननता के साथ हैं अनन गीते रिजाइन करेंगे या नहीं इसका उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया उन्होंने का सई वक्ग जब आईगा तो उस पर फैसला लेंगे NCP यदि सात देती है BGP का अगर NCP का साथ लेती है BGP तो हमारा समरतन नहीं है और उन्होंने का कि अंतिम निर्णे पर अभी हम नहीं पहुंचे हैं यानि दो तिन दिन का वक्त उन्होंने और लिया उन्होंने का कि तेरा दिन की सरकार जो ती वो शरत पवार नहीं गिराई थी जब एंडिय की सरकार बनी थी उनके साथ ही मिलकर सरकार बनाने की बात कर रहा है यानि एंसीपी का यदि वो साथ लेते हैं तो हम समरतर नहीं देंगे और साथी सर्थ उनने का कि सुरेश प्रभू का बीजेपी बें जाना बेहत दुर्भागे पूर्ण है साथी उनने का कि हम ना तो मजबूर हैं और ना ही जल्दी में हैं दिनेश मौरिया हमारे सयोगी इस वक्त हमारे साथ करने के बाद भी आप भी अपने पतने के लिए तैयार नहीं है इसका मजब साथ पहुच गई है अफमान उनके नेताओं का फ्याजर बावजुद इसके कि अब भी जवाब बीजित को ही देना है जिस वह बंदन तोने का एलान किया था सब्सेना प्रमुद ठाकरे ने बीजेपी को समर्थन देने को लेकर साथ का कि अगर बीजेपी एनसीपी का समर्थन लेती है तो शिवसेना बीजेपी को समर्थन नहीं देगे कि अगर बीजेपी राश्रवादी के साथ जाना चाहती है तो हमारा रस्ता अलग होगा उद्वन ने आगे कहा कि हम भी स्तिर सरकार चाहते हैं लेकिन भगवा आतंकवाद कहने वालों का साथ खबूल नहीं है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी करे हो हम समर्थन दे मारश तोडने की बात करे हो हम समर्थन दे खबूल आतंकवाद कहने वाले साथ रहे हैं और हम समर्थन दे ये संभो नहीं है दिनिश मौर्या लगातर हमार साथ बने दिनिश आज दिन बर हम शिवसेना के तमाम नेताओं से बात करते रहे तो उनका साफ ये कहना था कि अपमान हमारा हुआ है कि हमारे निताओं का उपमान नहीं हूए बलकी भुद उनके निता करी कि निताओं का आफमान हूए लेकिन उड़ो पात इस बात को मानने के लिए तयार नहीं है बस उड़ो थकर जानत है कि अजरित पूर्वार पास हम के पास नहीं जाएंगे एक ऋूसरा कि अगर क्या Goze से बीजेपी महाराज में तरकार बनाती है तो लॉंग तर्म के हिसाब से चुसेना को इसका फाइदा हो सबस्वार इसी अपने फूरे प्रेस्पॉंस के दौरान इसी मुझे को बार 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 गोर देकर कह रहे थी बीजेपी अपना पक्ष साफ है तो फुल मिलाकर सथा में दिनेश ये जो लाचारी और मजबूरी शब्द आप इस्तिमाल कर रहे हम इसके पीछे असली वजह क्या है शिवसेना के लिए सब्सक्राइब कर रहे हैं कि उनकी शर्तों पर बीजेपी उन्हें सरकार में शामिल होने दे और यहीं वजह कि आप तको फैसला नहीं लेकिन आज की विजाएब दर के मिचल में एकमार को तुना गया है अगर बात नहीं बनती हैं कि अगर बीजेपी न्सीपी का समर्थन लेती है तो शिवसेना बीजेपी को समर्थन नहीं देगी साफ साफ जब उनसे सवाल किये गए प्रेस कांफरेंस के दौरान की अनन गीते क्या इस्तीफा देंगे तो उन्हें का कि सही वक्त आने पर वो इसके बारे में भी साफ करेंगे साथ ही साथ उन्हें का कि हम महराष्ट में स्टेबल स्थाई सरकार चाहते हैं दो दिन आगे की बात करके उन्हें मामले को और आगे तक खिसकाया है ताला है और उन्हें का कि हम ना तो मजबूर है ना ही जल्दी में कि अर जब उनसे कहा गया कि वह ड़स के पास क्यों नहीं जाते समर्थिन कği тол GU कि वो खुछ से नहीं जाएंगे बीजेपी का साथ देने की बात उन्ह ने जब ये चाहार साथीसाक नथे उनने का कि भगवा आतंकवाधी कहने कुछ और करेंगे लेकिन उन्होंने फिर दो दिन आगे का और वक्त मान लिया और का है कि हमने तो सिर्फ विधायक दल का नेता आज चुनना था सु हमने चुन लिया देखे महराष्ट विधानसभा का सद्र कलते शिरू हो रहा है कर शपद होगी और परसों महाँ पर विधानसभा का अज्यक्ष चुनना जाना है उसमें तस्वीर साफ हो जाएगी कि बीजेपी क्या न्सीपी के साथ मिलकर वो संख्या पाती है जिसके जरीए वो अपने आपका मिजॉरिटी सदन में दिखा पाए वो बहुत जरूरी डिवल्मेंट होगा और अगर ऐसा होता है तो जाहिर तो पर यह साफ हो जाएगा कि शिफ सेना और बीजेपी के बीच रिश्टे खतम हो गए तो यह अब तक का सबसे बड़ा आप कह सकते हैं कि एक टाइम दिया है शिफ सेना की तरफ से बीजेपी को कि एक आखरी मौका है सोच लो विचार लो वरना यह 25 साल पुरानी दोस्तिक खतम हो जाएगी शिफ सेना यह ब्लेम नहीं लेना चाहती है कि हमने इस गड़बंदन से किनारा किया या इस गड़बंदन को तोड़ा है हम आखर तक कोशिश करते रहे आज की उद्व ठाकरे की बातकीत को सुनने के बाद यहीं लगता है कि यह एक और आखरी मौका देना चाहते है क्योंक कि उसकी बातें उसकी मांगें पूरी तरीके से बीजेपी मांग लें लेकिन दोनों के बीच एगो की रड़ाई एहम की रड़ाई सब्सक्राइब बर चुकिए पंकच कि कोई भी पीछे चूटना नहीं चाहता है इसलिए अगर बीजेपी एंसीपी की मदद से विदान सब तर दिखाता है कि वो बीजेपी को एक आखरी मौका दे रहे हैं कि सोच लो कि आप किसको अपना साथी चाहते हूँ बहुत बहुत शुक्रिया सुमेत वस्तिस तमाम बताने के लिए जानकारी देने के लिए आपका